नमस्कार दोस्तों, Pcs Guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज से लगभग ढाई हजार साल पहले एक ब्राह्मण अपने कुछ फॉलोअर्स के साथ गौतम बुद्ध से सवाल पूछने के लिए निकलता है। उसका मन बड़ा विचलित होता है और वो कुछ सवाल गौतम बुद्ध से पूछना चाहता है। जब गौतम बुद्ध के पास पहुंचता है तो गौतम बुद्ध से कहता है कि हे बुद्धा, मेरा मन बड़ा विचलित है और मेरे पास कुछ सवाल हैं, मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं। गौतम बुद्ध उसकी तरफ देखते हैं और थोड़ा मुस्कुरा के बोलते हैं, ठीक है, मैं तुम्हारे सभी सवालों का जवाब दूंगा, पर मेरी एक शर्त है, तुम्हें एक साल तक मौन व्रत धारण करना पड़ेगा। तुम एक साल तक चुप रहोगे और एक साल के बाद तुम्हारे जो भी सवाल होंगे उन सबका मैं जवाब दूंगा। ब्राह्मण कुछ देर सोचता है और सोचने के बाद कहता है, ठीक है, मैं एक साल तक मौन व्रत रखूंगा, उसके बाद मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा। जैसे ही ब्राह्मण इस बात को एग्री करता है, गौतम बुद्ध का एक और शिष्य जो पास में खड़ा होता है वो जोर-जोर से हंसने लगता है। उसको हंसता हुआ देखकर ब्राह्मण बड़ा अचंभित होता है, कहता है, भाई हंस क्यों रहे हो, ऐसी क्या बात हो गई जो तुम इतना हंस रहे हो? शिष्य बोलता है, आज से कुछ साल पहले मैं भी आया था, मेरा मन भी बड़ा विचलित था, मेरे पास भी कुछ सवाल थे और जब मैंने गौतम बुद्ध से कहा तो गौतम बुद्ध ने मुझे भी एक साल मौन व्रत धारण करने के लिए कहा। उस एक साल में चुप रहने पर मैंने पाया कि मेरे विचलित मन बिल्कुल शांत हो गया और धीरे धीरे करके मेरे पास कोई सवाल बचा ही नहीं, मेरे पास कुछ पूछने के लिए बचा ही नहीं। ब्राह्मण उस समय कुछ कहता नहीं है और चला जाता है। शर्त के हिसाब से वो अपना मौन व्रत शुरू करता है। धीरे धीरे उसे बहुत दिक्कत आती है, बहुत शुरू में बहुत दिक्कत आती है, उसका मन बड़ा विचलित होता है, बट धीरे धीरे वो महसूस करता है कि उसके जो भी थॉट्स होते हैं, जो भी नेगेटिव थॉट्स थे, वो धीरे धीरे निकल रहे हैं। उसका विचलित मन धीरे धीरे शांत हो रहा है और एक ऐसा वक्त आता है जब उसके पास भी कोई सवाल नहीं बचता। एक साल पूरा हो जाता है। गौतम बुद्ध उसके पास पहुंचते हैं और बोलते हैं, हे ब्राह्मण, एक साल पूरा हो चुका है और शर्त के हिसाब से तुमने एक साल मौन व्रत रखा है, अब समय है, तुम सवाल पूछ सकते हो, मैं तुम्हारे सभी सवालों का जवाब दूंगा। ब्राह्मण कहता है, बुद्धा, जब मैं यहां आया था तो मेरे पास बहुत सारे सवाल थे, मैं बहुत कंफ्यूज था, मैं बहुत सारे सवाल पूछना चाहता था, बट जब मैं एक साल में चुप रहा, एक साल मैंने मौन व्रत धारण किया, तो मैंने पाया कि मेरा विचलित मन बहुत शांत हो गया है और आज मेरे पास आपसे पूछने के लिए कोई सवाल नहीं है।
गौतम बुद्ध बोलते हैं, कई बार दुनियादारी के चक्कर में हम बहुत सारी पॉजिटिव, नेगेटिव हर तरह की जानकारी अपने पास रख लेते हैं और ये जानकारियां जो दुनिया भर के सोर्सेज से हमें मिली हैं हमें बहुत विचलित कर देती हैं। हमारा जो स्थिर मन है उससे बहुत ज़्यादा अस्थिर कर देती हैं और उसके बाद हमारा कन्फ्यूजन शुरू होता है। हम किसी पे भरोसा नहीं कर पाते, यहाँ तक कि हम अपने आप पर भरोसा करना छोड़ देते हैं। लेकिन अगर हम कुछ देर शांत बैठ जाएं, चुप होकर बैठ जाएं, तो हम पाएंगे कि हमारे मन से जो भी नेगेटिव थॉट्स हैं वो धीरे धीरे निकल गए हैं और हमारे पास जो बचा है वही सत्य होता है। I S P C S की तैयारी करने वाले भी लोग के साथ भी यही समस्या होती है। आज से कुछ साल पहले जब मैंने Pcs Guruji channel start किया था तो वो लोग मुझे कॉल करते थे, तो मैं पाता था कि उनके पास इंफॉर्मेशन की कमी है। मैं उनको सही जानकारी देता था कि जिससे वो PCS की तैयारी बेहतर तरीके से कर पाएँ। लेकिन आज इतने सालों बाद जब लोग मुझे कॉल करते हैं तो मैं पाता हूं कि उनके पास ज़रूरत से ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, या मैं कहूं कि उनके पास ज़रूरत से ज़्यादा मिस इंफॉर्मेशन है। दुनिया भर के यूट्यूब चैनल, दुनिया भर के Facebook pages, Instagram pages, Telegram पे फ्री नोट्स, इन सब ने मिलकर एक स्टूडेंट को बहुत कंफ्यूज कर दिया है। आज स्टूडेंट को अपने ऊपर तो भरोसा बिल्कुल नहीं रहा, यहाँ तक कि जिससे वो सवाल पूछ रहा है उस पर भी भरोसा नहीं होता है। उसको यकीन नहीं होता है जिससे वो सवाल पूछ रहा है क्या वो सही जवाब दे रहा है, क्या उसके पास सही इंफॉर्मेशन है क्या नहीं है। सही इंफॉर्मेशन के चक्कर में वो दर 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 भटकता है। मुझे डर इस बात का है कि वो जो दर दर भटकने से उसके अंदर की जो लिमिटेड एनर्जी है, जो बहुत इंपॉर्टेंट एनर्जी है, वो एक दिन खत्म हो जाएगी। उसके बाद जो एक बहुमूल्य टाइम है वो भी खत्म हो जाएगा और उसके बाद वो कहीं का नहीं बचेगा। शुरू में मुझे इन पर हंसी आती थी, आज मुझे इन पर तरस आता है। दोस्तों, अगर आप तैयारी करना चाहते हो, I S P C S बनना चाहते हो, तो आपको थोड़ा सा स्थिर होना पड़ेगा। आपको किसी एक को फॉलो करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग हैं यूट्यूब चैनल पे, हो सकता है आपके माता-पिता, आपके भाई बंधु, दोस्त यार, रिश्तेदार, यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर्स हैं, कोचिंग है, किसी एक को आप पकड़ लीजिए, किसी एक को फॉलो कर लीजिए। हो सकता है वो परफेक्ट ना हो, हो सकता है वो बेस्ट भी ना हो, बट अगर वो 50-60% भी अपना बेस्ट दे रहा है तो यकीन मानिए अगर 50-60% आप उससे ले लेंगे तो बाकी का 30-40% जो है वो आप अपने आप कर ले जाओगे। आखिरी का 30-40% प्रॉब्लम नहीं करता है, शुरू के 20% प्रॉब्लम करते हैं। स्टूडेंट को यही समझ में नहीं आता है कि वो शुरू कहां से करे।
तो इंपॉर्टेंट ये है कि आप शुरू करें, खासकर ये शुरू के छः महीना। छः महीना आप किसी एक को फॉलो कर लो, आप वो जो जैसे गाइड करे, जैसा इंफॉर्मेशन दे, जैसा बताए, जो नोट्स दे, उसको आप पढ़ो। हो सकता है बाद में आपको लगे कि इस नोट्स में कमियां रह गई होंगी, आप उसको अपडेट कर ले जाओगे बाद में, क्योंकि उस समय तक आप मैच्योर हो चुके होगे, आपको चीज़ें बेहतर तरीके से समझना आना शुरू हो चुकी होंगी। लेकिन शुरू में आप परफेक्शन मत ढूंढो, शुरू में आप ये देखो कि आपने जो पढ़ाई है वो स्टार्ट की है या नहीं की है। पढ़ना जरूरी है, पढ़ना स्टार्ट करना जरूरी है। अभी पहले स्टेप पे परफेक्शन मत देखो, परफेक्शन सेकंड स्टेज पे आता है। फर्स्ट स्टेप स्टेट पे आपका है कि आप तैयारी स्टार्ट करो। आप लोग मुझे कॉल करते हैं, कहते हैं सर आपका कोर्स ज्वाइन करेंगे हम। मैं उनसे एक ही बात बोलता हूँ कि अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है, अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हो, तो मेरी एक शर्त है, आपको मुझ पर पूरा भरोसा करना पड़ेगा। अगर आप मुझसे पूरा भरोसा करते हो तभी आप मुझे ज्वाइन करो। अगर आप मुझे ज्वाइन करोगे तो शर्त यह है कि आपको यूट्यूब चैनल पर कोई भी स्ट्रैटेजी वाले वीडियोस नहीं सुनने कि पीसीएस कैसे बना जाए, नहीं, फिर आपको नहीं देखना है। मैं जो गाइड करूंगा, जो मैं स्ट्रेटजी दूंगा, आपको बस वो फॉलो करनी है। आप यूट्यूब पे गाने सुनिए, पिक्चरें देखिए, मोटिवेशनल थॉट्स सुनिए, बट स्ट्रैटेजी मत सुनिए, क्योंकि कोई भी किताब, कोई भी टीचर, कोई भी कोचिंग परफेक्ट नहीं है, या कोई भी टीचर या कोई भी कोचिंग आपको गारंटी नहीं दे सकती कि आपको वो पीसीएस बना देगी। पीसीएस आप अपनी मेहनत पे ही बनोगे, अपनी मेहनत के कारण ही पीसीएस बनोगे। कोचिंग, किताब, नोट्स आपको सिर्फ गाइड करती हैं, सही डायरेक्शन में रखती हैं। हमारा एक पर्टिकुलर एक रोल है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं मिली बनी है जो घोल के आपको पिला दे। आपको मेहनत तो करना पड़ेगा, प्रोसेस से तो गुजरना पड़ेगा, कष्ट उठाने पड़ेंगे। अगर आप कष्ट उठाने के लिए, प्रोसेस से गुजरने के लिए तैयार हैं, तो यकीन मानिए एक दिन आप पीसीएस आईएएस बन जाएंगे। दोस्तों, सबसे बड़ा आपका जो शत्रु है वो आपका कंफ्यूजन है। इसको ख़त्म कीजिए, शुरू कीजिए। इस वीडियो को बनाने का एक ही मकसद है कि आप चीज़ें शुरू कर पाओ। मैं बहुत देखता हूँ स्टूडेंट्स घंटों घंटों यूट्यूब चैनल्स पे रहते हैं, इस वीडियो को देखते हैं, उस वीडियो को देखते हैं, इससे तैयारी नहीं होती है। आप किसी एक को फॉलो कीजिए और फॉलो करेंगे, पढ़ना शुरू कीजिए, एक कदम आगे बढ़ेंगे, दो कदम आगे बढ़ेंगे, बट बढ़ेंगे तो सही, तो आगे बढ़िए। हो सकता है कि वक्त आए जब आपको थोड़ी मैच्योरिटी आ जाए और आप बेहतर तरीके से चीज़ें हैंडल कर ले जाओ, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि चीज़ों को शुरू करना। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस और भी हैं, आप उनको देखते रहिएगा।
मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर लिख दिया है, यहाँ पे मैंने आपका अपना अपना नंबर फ्लैश किया हुआ है। अगर आपको कुछ समस्या आती है PCS ki taiyari में आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है और अगर आपको लगता है कि मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। आपकी सभी समस्याओं का समाधान PCS को लेकर मैं करूँगा, कोई चार्जेस नहीं है। आप कभी भी ऑफिस टाइम पे कॉल कर सकते हैं, पर्सनली मुझसे आप बात कर ले जाओगे। बाकी कोई और समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, मैं आपके सभी जवाब सवालों का जवाब दूंगा। दोस्तों इस video में इतना ही था, उम्मीद करता हूँ आपने video पसंद आया होगा। धन्यवाद।